नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम बात करेंगे space tourism के बारे में। space tourism क्या होता है, इसके कौन-कौन से टाइप्स होते हैं और क्या-क्या इसके Challenges है, क्या-क्या इसके डिसएडवांटेजेस हैं, सारी चीज़ों को हम विस्तार से इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। पॉलिटिक्स, इकोनॉमी, GK, geography, science, environment and ecology की तमाम वीडियोस को देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हमारी प्लेलिस्ट और करंट अफेयर की बाकी वीडियोस को देख के आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, इसलिए समय निकाल के हमारे चैनल को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, पहली बात तो कि space tourism अभी हाल ही में खबरों में क्यों है। एक एंटरप्रेन्योर और पायलट GopiThotakura, ये इंडियन ओरिजिन के हैं, एंटरप्रेन्योर हैं, पायलट हैं। ये पहले इंडियन बनने वाले हैं जो कि space में जाएंगे एज अ स्पेस टूरिस्ट। किसके माध्यम से? blueorigin कंपनी के N S twenty five mission के माध्यम से। ये जो blueorigin कंपनी है ये किसकी है? इसको jeffbezos ने बनाया है, वही jeffbezos जिसने अमेज़न को भी बनाया है। तब यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट है कि कौन सी कंपनी के माध्यम से जाएंगे, blueorigin कंपनी, और किस मिशन के माध्यम से, एन एस ट्वेंटी फाइव मिशन। अब देखो यहाँ पे लिखा है फर्स्ट इंडियन, तो ध्यान रखिएगा कि ये फर्स्ट इंडियन है जो blueorigin कंपनी के एन एस ट्वेंटी फाइव मिशन के माध्यम से space में जाएंगे। मगर पहले भारतीय जो space में गए थे वो कौन से हैं? वो राकेश शर्मा हैं। तो यह अपने ध्यान में रखना है। लेकिन N S twenty five mission में जो एक व्यक्ति जो हमारे भारतीय है, मतलब इंडियन ओरिजिन का है, उनका क्या नाम है? GopiThotakura। अब ये थोटाकुरा जो है इनको सिलेक्ट किया गया है सिक्स क्रू मेंबर्स में, ये एक हैं, यानी कि total N S twenty five mission जो है उसमें छः मेंबर्स जाएंगे, उनमें से एक हमारे भारतीय ओरिजिन के थोटाकुरा हैं। किसके माध्यम से? एन एस ट्वेंटी फाइव मिशन के माध्यम से। हालांकि इसकी जो लॉन्च डेट है यह अभी तक अनाउंस नहीं हुई है। अगर ये मिशन सक्सेसफुल होता है तो थोटाकुरा सेकंड इंडियन होंगे जो space में जाएंगे आफ्टर राकेश शर्मा। सबसे पहले कौन थे? विंग कमांडर राकेश शर्मा, जो कि एक Soviet spacecraft Salyut seven space station के माध्यम से नाइनटीन एटी फोर में space में गए थे। सोवियत आज के समय का रशिया, इसको यूएसएसआर भी बोलते थे, सोवियत और यूएसएसआर, अभी इसको रशिया बोलते हैं। हालांकि यूएसएसआर में काफ़ी कंट्रीज आती थी, लेकिन ये धीरे धीरे डिवाइड हो गई, जैसे कि यूक्रेन उनमें से एक है, और जो पहले का सोवियत था अभी उसको रशिया बोलते हैं। तो सवाल है कि यूएसएसआर का विघटन क्यों हुआ, तो इसको मैंने अच्छे से एमसीक्यू के माध्यम से एक अलग वीडियो में कवर किया है। यूएसएसआर से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट GK क्वेश्चंस, वहाँ पे मैंने आपको बताया है रशियन रिवोल्यूशन के क्वेश्चंस हैं, फिर वहाँ पे सोवियत यूनियन कैसे बना और उसका विघटन कैसे हुआ, सारी चीज़ों को विस्तार से एमसीक्यूज के माध्यम से कवर किया है। क्वेश्चंस मिलेंगे वहाँ पे, आपको आंसर्स मिलेंगे और उनकी अच्छे से एक्सप्लेनेशन भी मिलेगी। तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक space tourism की जो मार्केट है दो हज़ार तेईस में उसकी वैल्यू eight forty eight point two eight million dollars थी, ये बहुत ज़्यादा है। मगर आने वाले समय में दो हज़ार तीस तक में ये एक्सपेक्टेड है कि ये सत्ताईस हज़ार आठ सौ इकसठ दशमलव नौ नौ मिलियन डॉलर्स तक पहुंच जाएगी। तो इतनी ज़्यादा space tourism की जो मार्केट है वो बढ़ने वाली है। दो हज़ार तेईस में कितनी थी? Eight forty eight point two eight million dollars. दो हज़ार बत्तीस तक कितनी होने वाली है? एक्सपेक्टेड है सत्ताईस हज़ार आठ सौ इकसठ दशमलव नौ नौ मिलियन डॉलर्स।
तो अब यहाँ पे बात आती है कि space tourism होता क्या है। बेसिकली space tourism वो सेक्शन है एविएशन सेक्टर की जहाँ पे टूरिस्ट को अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की जाती है कि वो एस्ट्रोनॉट्स बन सकते हैं और वो space ट्रैवल को एक्सपीरियंस कर सकते हैं। एविएशन सेक्टर का ये एक सेक्शन है जहाँ पे नॉर्मल जो टूरिस्ट है उसको एक अपॉर्चुनिटी दी जाएगी कि वो क्या बन सकता है, एस्ट्रोनॉट बन सकता है और जो space ट्रैवल है उसको एक्सपीरियंस कर सकता है। किस चीज़ के लिए, रिक्रिएशनल के लिए, लीजर के लिए या फिर किसी बिजनेस पर्पस के लिए। तो ये होता है space tourism, ये इसकी प्रॉपर डेफिनेशन है। अब हम बात करते हैं कि space tourism कितने टाइप्स का होता है। तो सबसे पहला आता है sub orbital spacecraft. Sub orbital spacecraft क्या होता है? सब ऑर्बिटल स्पेसक्राफ्ट पैसेंजर्स को सिर्फ जो कार्मान लाइन होती है उसके बियॉन्ड लेके जाता है। कार्मान लाइन क्या होती है? कार्मान लाइन बेसिकली एक इमेजिनरी लाइन है जो अर्थ के एटमॉस्फेयर को space से अलग करती है, डीमार्केट करती है। मान लो ये है अर्थ का एटमॉस्फेयर और ये है space, तो यहाँ पे इमेजिनरी लाइन है जो कि अर्थ के एटमॉस्फेयर को space से क्या करती है, डिमार्केट करती है। ये सी लेवल के 100 किलोमीटर अबव लोकेट होती है, 100 किलोमीटर या 62 माइल्स अबव सी लेवल ये लोकेट होती है। तो ये होती है कार्मान लाइन। तो अब जो सब ऑर्बिटल स्पेसक्राफ्ट होता है ये कार्मान लाइन के बियॉन्ड तक ही पैसेंजर्स को लेके जाता है। पैसेंजर्स को ये अपॉर्चुनिटी दी जाती है कि वो कुछ मिनट्स आउटर space में स्पेंड कर सकते हैं और फिर दोबारा उनको धरती पे, अर्थ पे लाया जाता है। तो अब ये जो blueorigin का ये N S twenty five mission है जिसका थोटाकुरा पार्ट है जो इंडियन ओरिजिन के हैं, ये भी कौन सा मिशन है? सब ऑर्बिटल स्पेसक्राफ्ट मिशन है, यानी कि कार्मान लाइन के जस्ट बियॉन्ड ये पैसेंजर्स को लेके जाएगा। फिर आता है ऑर्बिटल स्पेसक्राफ्ट, ये कार्मान लाइन के काफ़ी फर्दर, काफ़ी आगे तक पैसेंजर्स को लेके जाता है। जो आपके पास सब ऑर्बिटल है वो सिर्फ कार्मान लाइन के बियॉन्ड लेके जाता है, लेकिन जो ऑर्बिटल स्पेसक्राफ्ट है ये काफ़ी फर्दर लेके जाता है। अब हम बात करते हैं कि space tourism के चैलेंजेस क्या-क्या हैं। सबसे पहले आता है हाई कॉस्ट। space tourism बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। जो भी पैसेंजर space tourism में जाना चाहते हैं, जो टूरिस्ट वहाँ पे उसको space tourism को एक्सप्लोर करना चाहते हैं, उन्हें मिलियंस में पैसे पे करने पड़ते हैं आउटर space जाने के लिए। हालांकि ये हर एक व्यक्ति के रीच में नहीं है, हर व्यक्ति space tourism के लिए मिलियंस में पैसे स्पेंड नहीं कर सकता है। तो ये सिर्फ बड़े-बड़े जो अरबपति खरबपति होते हैं उन्हीं की बात है, हम उसको कभी एक्सपीरियंस नहीं कर सकते क्योंकि मिलियंस में पैसा खर्चना पड़ता है। तो ये हर एक की रीच में नहीं है क्योंकि इसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। फिर आते हैं एनवायरमेंटल कंसर्न्स। अब देखिए space tourism जो है ये कहीं ना कहीं एनवायरमेंटल डैमेज भी करता है। क्यों? क्योंकि जो रॉकेट्स हैं वो काफ़ी ऐसे गैसियस और सॉलिड केमिकल्स हैं जिनको डायरेक्टली अपर एटमॉस्फेयर में रिलीज़ करता है, उसकी वजह से हमारा जो एटमॉस्फेयर है वो काफ़ी ख़राब होता है। तो एनवायरमेंटल कंसर्न्स भी हैं।
फिर आते हैं सेफ्टी कंसर्न्स। एस्ट्रोनॉमी मैगजीन के मुताबिक हाई सेफ्टी स्टैंडर्ड्स होने के बावजूद भी नवंबर 2023 तक 676 लोग जो कि space में गए उनमें से 19 लोगों की मृत्यु हुई। अब इसका मतलब है कि अप्रॉक्सीमेटली जो 3% एस्ट्रोनॉट्स होते हैं वो इस पूरे के पूरे जो space tourism है, जो रॉकेट्स है, फ्लाइट है, इसके दौरान उनकी मृत्यु हो जाती है। 676 गए, उनमें से 19 की मृत्यु हुई, 3% लोगों की मृत्यु हो जाती है। तो ये काफ़ी हाई फैटेलिटी रेट है। तो इससे पता चलता है कि space tourism में सेफ्टी कंसर्न्स भी हैं। अब यहाँ पे क्योंकि हम बात कर रहे हैं space tourism की, तो दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है ध्यान में रखना, क्योंकि ये काफ़ी खबरों में थे इसलिए मैंने यहाँ पे इसको इंक्लूड किया है। सबसे पहले आता है ड्रैगन। ड्रैगन क्या है? प्राइवेटली डेवलप्ड स्पेसक्राफ्ट है जिसको अमेरिकन कॉरपोरेशन spacex, इसके फाउंडर कौन है? elonmusk. spacex ने इसको प्राइवेटली डेवलप स्पेसक्राफ्ट को बिल्ड किया है ड्रैगन, और यह फर्स्ट प्राइवेट स्पेसक्राफ्ट है जो कि एस्ट्रोनॉट्स को ऑर्बिट में कैरी करेगा। तो ये आपने ध्यान में रखना है। ड्रैगन पूछा जा सकता है किसने बनाया है, spacex ने बनाया है, और ये पहला प्राइवेट स्पेसक्राफ्ट है to carry astronauts to orbit. दूसरा आता है New Shepard. New Shepard fully reusable sub orbital launch vehicle है। इसको space tourism के लिए किसने डेवलप किया है? blueorigin ने। blueorigin के फाउंडर jeffbezos और spacex के elonmusk. तो अब एक आता है spacex जिसके elonmusk के फाउंडर, इनका जो प्राइवेट स्पेसक्राफ्ट है उसका क्या नाम है? ड्रैगन। एक आता है blueorigin founder jeffbezos, इनका जो सब ऑर्बिटल लॉन्च व्हीकल है फुल्ली रीयूजेबल, उसका क्या नाम है? New Shepard. तो ये था इस लेक्चर का एनालिसिस। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। पॉलिटिक्स में gk Tricks, geography, science, environment, ecology की तमाम वीडियोस को देखने के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हमारी प्लेलिस्ट को CurrentAffairs के बाकी वीडियोस को देख के आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, इसलिए समय निकाल के हमारे चैनल को जरूर चेक करिएगा। gkcurrentAffairs, GK Tricks के ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि किसी वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।